नमस्कार, आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे खास प्रोग्राम शाबाश उत्तराखंड में। और आज हमारे बीच एक ऐसी शख्सियत मौजूद है जिन्होंने अपनी खूबसूरती और मेहनत के दम पर एक बड़ा मुकाम हासिल किया है। जी हाँ, ये और कोई नहीं बल्कि हमारी कोटद्वार की, हमारे उत्तराखंड की Tanishq Sharma है। तनिष्क, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस खास प्रोग्राम में।
Thank you very much, thank you very much.
तो तनिष्क, पहला सवाल मेरा आपसे ये है कि छोटे से शहर कोटद्वार से माया नगरी मुंबई तक का सफ़र आपका कैसा रहा है?
ये जो सफ़र है ये बचपन में ही तय कर लिया गया था और बचपन से ही मैंने काफ़ी सारे कल्चरल प्रोग्राम किए हैं, पर कभी भी मैंने ये नहीं सोचा कि मैं एक एक्ट्रेस बनूँगी, मैं बॉलीवुड में जाऊँगी।
हम्म।
मैं बस अ, नाचने गाने में, इंटर स्कूल डिबेट कॉम्पिटिशन्स में रहती थी।
हम्म।
बट जब आपकी मंजिल तय होती है तो आपका रास्ता ऊपर खुदा बनाता है, तो मेरा रास्ता भी खुदा ने बनाया है।
तो तनिष्क, दूसरा मेरा सवाल है कि उत्तराखंड से आप हैं और कितना आपको गर्व फील होता है जब आप इतने बड़े पर्दे पर जाती हैं, एक बड़ी मॉडल के रूप में आप जानी जाती हैं, सभी दर्शकों के ज़ुबान पर आपका नाम होता है।
उत्तराखंड जो शहर है वो बहुत ही सीधे और साधारण लोग वहाँ पे रहते हैं, बहुत ही ईमानदार आदमी है।
हम्म।
तो हम लोग एक्सपेक्ट नहीं करते हैं कि हम लोग इतनी बड़ी जगह पे जाके ख़ुद को प्रूव कर पाएंगे। तो जब मैं वहाँ पे गई और अब मैं अपने पहाड़ियों के लिए, अपनी उनकी आंखों में अपने लिए प्यार देखती हूँ तो मुझे वो गर्व खुद ही महसूस होता है जब मैं उनकी आंखों में देखती हूँ कि ये हमारी बेटी है and she has done things.
Miss world wide का खिताब आपने जीता है, तो कैसा लगता है आपको? और जो लोग, जितने मॉडल, जितनी भी लड़कियां जाना चाहती हैं इस फ्यूचर में, इसमें अपना करियर बनाना चाहती हैं, उन लोगों को आप क्या कहना चाहेंगे? कितना संघर्ष आपको लगा इसमें, कितना संघर्ष करना पड़ा?
संघर्ष मेरे हिसाब से कभी किसी का ख़त्म नहीं होता है और मेरा तो अभी तक चल रहा है, ऐसा मेरा मानना है।
हम्म।
पर जो भी लड़कियां हैं या जो भी और लोग हैं, किसी भी क्षेत्र में कभी भी सफलता आसानी से नहीं मिलती, चाहे वो मॉडलिंग हो, चाहे वो इंजीनियरिंग हो, डॉक्टरी हो।
हम्म।
तो मेरे हिसाब से कोई भी फील्ड है, हमें गिव अप नहीं करना चाहिए। कुछ भी ख़ास नहीं है मॉडल बनने में, इट्स जस्ट कि आपको करना है तो आप बस लगे रहिए, वही मैंने भी किया।
तो आपको ऐसा कब लगा कि हाँ मुझे अब करियर बनाना है मॉडलिंग में अपना? क्योंकि बचपन में देखे जाते हैं किसी का, लड़कियों का खासकर सपना होता है एयर होस्टेस बनने का, एक्ट्रेस बनने का, लेकिन आपको कब ऐसा लगा कि हाँ अब मुझे अपना करियर मॉडलिंग में बनाना है?
यस। एक्चुअली uh, मेरी माँ चाहती थी कि मैं मिस यूनिवर्स बनूँ या मिस इंडिया बनूँ, लेकिन uh, हम छोटे होते हैं तो हमें समझ में नहीं आता कि हमें क्या करना है, हमारे माँ बाप ही हमें समझाते हैं।
हम्म। हमें क्या बनना है?
तो बस मेरी माँ के लिए, मेरी माँ डांस टीचर है, तो मैं उनके लिए मैं डांस करती रहती थी और वो कहती थी कि तुम्हारे में नज़ाकत की बहुत कमी है।
हम्म।
तो वो मुझे माधुरी दीक्षित का पालकी में होके सवार चली रे सिखाती थी, लेकिन उनके हिसाब से मैं नज़ाकत से नहीं करती थी।
लेकिन जस्ट बिकॉज़ ऑफ हर मैंने बहुत अकेले में जाके उनकी जब प्रैक्टिस ख़त्म होती थी, अकेले में जाके खूब प्रैक्टिस किया और एली रे एली गाना है करीना कपूर का, वो मैंने उन्हें करके दिखाया।
अच्छा।
उस दिन वो बोली अब तुम तैयार हो, पर मैं समझ नहीं पाई किस चीज़ के लिए। तो मैंने सोचा मैं होटल मैनेजमेंट करती हूँ, एयर होस्टेस बनती हूँ, क्योंकि मैं लंबी हूँ, क्योंकि मैं लंबी हूँ और मैं मेडिकल से 87 परसेंटेज पास आउट हूँ और उत्तरांचल डेंटल कॉलेज में मेरा एडमिशन भी ऑलमोस्ट फिक्स था।
हम्म, सबका मैक्सिमम लड़कियों का सपना होता है। हम्म।
लेकिन जब आपकी मंजिल वो नहीं थी तो कुछ भी नहीं हो पाया मुझसे। मैं एडमिशन लेते लेते रह गई और पूसा से मैंने आधी पढ़ाई की आईएचएम की, वो भी रह गया, क्योंकि मेरी किस्मत में शायद मिस इंडिया बनना ही था और मैं खुद नहीं जानती कि मैं कैसे यहाँ तक पहुँच गई, कैसे मैं मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड जीत गई, कैसे मुझे सीएनबीसी ने मोस्ट अपकमिंग ब्रांड एम्बेसडर दे दिया और मुझे ये भी नहीं पता कि कैसे मैं जिमी शेरगिल के साथ वेब सीरीज़ कर रही हूँ, मुझे अभी तक नहीं पता।
हम्म।
बस चीज़ें अपने आप हो रही हैं और शायद होती जाएंगी।
अच्छा, फैमिली का कुल मिला के अभी तक की बात से लग रहा है कि आपका बहुत अच्छा सपोर्ट आपको मिला है फैमिली से, क्योंकि अक्सर देखा जाता है कि अगर हम देवभूमि की बात करें उत्तराखंड में तो मॉडलिंग के करियर में माँ बाप ज़्यादा जाने नहीं देते बेटियों को, कहा जाता है कि बहुत अच्छा फील्ड नहीं है। उन माँ बापों को आप क्या कहना चाहेंगे, क्योंकि कई लड़कियों का सपना है मॉडलिंग, मॉडल बनना।
मेरे ख़्याल से सीधे साधे लोग हैं बेचारे, उनको लगता है कि सफलता नहीं मिलेगी।
हम्म।
पर मैं उत्तराखंड से कहना चाहूँगी कि उत्तराखंड की लड़कियाँ बहुत सुंदर है, पहाड़ी लड़कियाँ बहुत खूबसूरत है, उन्हें आप मौका दीजिए। मुझे देख लीजिए, मुझे अपने आप ही काम मिलता जा रहा है, मैं इतनी कोशिश भी नहीं कर रही हूँ, क्योंकि साफ दिल होता है हम लोगों का और आपको भी अपनी बेटियों पर विश्वास रखना चाहिए। और मेरी मानिए बहुत ज़्यादा भविष्य उत्तराखंड का बॉलीवुड में।
अच्छा, तनिष्क किसको आप फॉलो करती हैं, किससे इंस्पायर हैं आप?
मैं तो मेरी माँ से इंस्पायर्ड हूँ एक्चुअली। <laughs> मुझे तो, मैंने जैसा अभी कहा, मुझे मालूम ही नहीं था कि आ, ये मैं करूँगी।
हम्म।
तो मेरी माँ लेकिन माधुरी दीक्षित से इंस्पायर्ड है, तो इनडायरेक्टली मैं भी अब माधुरी दीक्षित से इंस्पायर्ड हूँ।
हम्म। माधुरी दीक्षित से इंस्पायर्ड है।
जी जी।
अच्छा, सबका सपना होता है बॉलीवुड में बड़े पर्दे पर काम करना।
जी।
अगर आपको बड़े पर्दे पर काम करने का मौका मिलता है तो किस तरीके की फिल्मों में आप काम करना चाहती हैं, और ख़ासकर कोई हीरो आपका फेवरेट हो आप जिसके साथ काम करना चाहती हैं?
आ, मेरा फेवरेट हीरो सलमान खान, इमरान हाशमी और अक्षय कुमार और ऋतिक रोशन। और रोल मेरा जॉनर कॉमेडी है, मैं बहुत अच्छी कॉमेडी करती हूँ। और जैसे कि मैं मार्शल आर्ट्स आर्टिस्ट हूँ तो मैं एक्शन मूवी करना चाहूँगी और कॉमेडी जॉनर करना चाहूँगी।
तो एक्शन मूवी में आपका ज़्यादा फोकस रहेगा?
यस यस, बिकॉज मैं मार्शल आर्ट चैम्पियन हूँ, कराटे भी मैं करती हूँ और मैं बहुत अच्छी you know मेरा फ़िज़िकल जो फिज़ीक है वो काफ़ी मैं मेहनत करती हूँ उस पर तो I will perform a action movie and a comedy genre movie.
अच्छा, अब तक की जो आपकी जर्नी रही है उसमें आपको कभी ऐसा लगा जब आप गिव अप करना चाहें या बहुत ज़्यादा आपको प्रॉब्लम आई होगी, आपको लगा होगा नहीं ये करियर बहुत अच्छा नहीं है मेरे लिए?
हाँ हाँ हाँ। हाँ हाँ, हर तीन महीने बाद हमें लगता है अब नहीं हो रहा है, बस अभी जाना है, अब कुछ और करते हैं, अब होटल खोल लेते हैं, अब। लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि ऊपर हमसे भी ज़्यादा भगवान ने एक रास्ता बनाया है। हम कितना ही कोशिश करें हमें नहीं करना है, नहीं करना है, लेकिन घूम फिर के वो वापस आ जाती है और मेरे साथ तो ऐसा बहुत हुआ है। तो मेरे हिसाब से हमारी जर्नी हम नहीं, ऊपर ऊपर वाला निर्धारित करता है।
तो आपको क्या लगता है अगर बॉलीवुड में आप मूवी करती हैं, एक बड़े पर्दे पर आप आती हैं और जो आपका सपना है वो आप पूरा करती हैं, तो उत्तराखंड के लिए आप क्या करेंगी? एक उत्तराखंडी होने के नाते, एक पहाड़ी होने के नाते।
जब मैं यहाँ से बॉम्बे गई तो मैंने रियलाइज़ किया कि जो हमारा उत्तराखंड है वो बहुत खूबसूरत है।
हम्म। हम्म।
वहाँ पे बहुत ट्रैफिक है, पेड़ कम हैं और जो जी मैंने खुद से रियलाइज़ किया तो मेरा अपना अनुभव है कि अगर मैं कुछ बहुत बड़ा काम करती हूँ तो मैं उत्तराखंड टूरिज़्म के लिए कुछ करना चाहूँगी।
हम्म। अच्छा, अब तक का जो आपका सफ़र रहा है, बहुत अच्छी जर्नी आपकी रही है, संघर्ष भी आपने बहुत कुछ किया है, लेकिन अब अगर मूवीज़ में भी आप आ जाती हैं, बॉलीवुड में आप आ जाती हैं, उसके बाद इंटरनेशनल एक लेवल आता है, एक मिस वर्ल्ड बनने का जो आप चाहती हैं कि आप भी मिस वर्ल्ड बने या इस फील्ड में आप जाना चाहेंगी आगे?
एक्चुअली जो मेरा पैजेंट है मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड, वो हर कंट्री में जो भारतीय रहते हैं, जैसे सिंगापुर, ऑस्ट्रेलिया, साउथ अफ्रीका, जो भारतीय रहते हैं, तो ये लोग हर देश से एक एक मिस इंडिया छांटते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जैसे कि मेरी पढ़ाई ओमान से हुई है तो मैं मिस इंडिया ओमान छांटी गई।
हम्म।
तो तब ये अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता इस बार 12 साल के बाद भारत में हुई थी, जिसमें कि मेरी कंट्री जीत गई, यानी कि मिस इंडिया ओमान जीत गई।
हम्म।
तो मेरे हिसाब से ये एक अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता थी और मैं इससे आगे नहीं जाना चाहूँगी।
अच्छा, फैमिली के अलावा किसका और सपोर्ट रहा है? फैमिली को छोड़ के अगर कहा जाए, किसका ज़्यादा सपोर्ट रहा है आपको?
फैमिली को छोड़ के जो भी मेरे इर्द गिर्द दोस्त थे, जो मेरे टीचर्स थे, उन सबको लगता था कि मुझे कुछ, मुझे ऐसा कुछ करना चाहिए जो मुझे ही कभी समझ में नहीं आया। मेरे फिज़िक्स के टीचर हैं मिस्टर अखिलेश बुड़ाकोटी, अगर वो मुझे देख रहे हैं तो वो हमेशा कहते थे कि तुम ये नहीं, तुम डॉक्टर नहीं बन सकती <laughs> क्योंकि मैं क्लास में भी फ़िज़िक्स पढ़ने की बहुत कोशिश करती थी। तो वो कहते थे नहीं, तुमसे ये नहीं होगा। तो मेरे ख्याल से मेरे इर्द गिर्द जो भी मेरे स्कूल, मेंटर, फ्रेंड्स, वो सब चाहते थे और उन्होंने डायरेक्टली और इनडायरेक्टली मेरा बहुत सपोर्ट किया है।
अच्छा, मॉडलिंग करियर में आपको कोई खामियां लगती हैं? क्योंकि अच्छाइयाँ तो इसमें हैं, हीरोइन इससे बनते हैं, बहुत अलग-अलग बड़े-बड़े लेवल पर जो है हमारी जो विमेन है आगे बढ़ती हैं, कोई खामी आपको लगती है इसमें जो आपको लगता है कि हाँ अब इसे चेंज करना चाहिए आपके हिसाब से?
सबसे बड़ी खामियाँ जो मुझे मॉडलिंग में लगती हैं वो है कम खाना। बहुत कम खाना पड़ता है और मेरे को खाना बहुत पसंद है, खाना बनाना बहुत पसंद है, तो मेरे हिसाब से ये सिर्फ मेरी नहीं दुनिया में हर एक मॉडल की परेशानी है कि उन्हें बहुत कम खाना पड़ता है।
अच्छा, वर्कआउट कितना करती हैं? आपका जो डेली रूटीन है वो किस तरह का है आपका?
ओके, सो मैं अ, बहुत ही साधारण सा वर्कआउट करती हूँ, मैं कोई ज़्यादा बॉडी नहीं बनाती हूँ। मैं खाना एक अ, बहुत ही निर्धारित मात्रा में खाती हूँ, तो उससे मेरा शरीर ठीक बना रहता है।
हम्म।
तो मैं कोई बहुत बड़ी फिज़िक फिटनेस नहीं हूँ।
एक सवाल मेरा आपसे ये है कि अब उत्तराखंड में धीरे-धीरे मूवीज़ बनने जा रही हैं, बॉलीवुड जो है धीरे-धीरे उत्तराखंड में आ रहा है, मूवी बनाने आ रहे हैं, बत्ती गुल मीटर चालू अभी हाल ही में बनी है।
Yes.
तो आपका क्या कहना है कि कौन-कौन सी ऐसी जगह है जहाँ पर मूवी बननी चाहिए या धीरे-धीरे सरकार ने भी टैक्स फ्री कर दिया है यहाँ पर, तो उत्तराखंड के फ्यूचर के हिसाब से क्या लगता है आपको कि अगर यहाँ पर बड़े-बड़े, अ, यहाँ पर निर्माता आते हैं तो क्या फ़ायदा उत्तराखंड को होगा?
मेरे ख्याल से स्टूडेंट ऑफ द ईयर तो तीन साल से एफ I R में, एफ आर आई में बन रही है और केदारनाथ भी हाल ही में उत्तराखंड में बनाई गई, तो इस चीज़ से मेरे हिसाब से उत्तराखंड का टूरिज़्म बढ़ता है और यहाँ की खूबसूरती बाहर निकलती है।
हम्म, हम्म। हम्म। बहुत जगह आप घूमी होंगी, फॉरेन में आप घूमी हैं, इंडिया में आप घूमी हैं, लेकिन उत्तराखंड की ब्यूटी आपको क्या लगती है कि कितनी अच्छी है उत्तराखंड की धूम भूमि हो या गंगोत्री में इतनी अच्छी अच्छी मूवी बनती है, तो आपको लगता है कि हाँ यहाँ पर पूरा आना चाहिए, बॉलीवुड जो हीरो हीरोइन है यहाँ पर मूवी बननी चाहिए। कबीर सिंह का भी एक छोटा सा यहाँ पर जो है शूट हुआ था, तो आपको लगता है ऐसा?
मैं जब भी बॉम्बे से घर आती हूँ तो मुझसे कोई पूछता है तुम कहाँ हो, तो मैं कहती हूँ मैं देवभूमि में हूँ। <laughs> तो मेरे सब दोस्तों को पता है तुम देवभूमि में हो। तो मेरे ख़्याल से ईश्वर यहाँ पे विराजमान है और जो भी डायरेक्टर्स और प्रोड्यूसर्स यहाँ पर आके मूवी बनाते हैं तो उनके, उनके साथ ईश्वर का आशीर्वाद होता है और ऊपर वाले की कृपा होती है।
हम्म।
तो मेरे हिसाब से <laughs> सभी को यहाँ पे आके मूवी बनानी चाहिए बिकॉज़ अभी श्लोका अंबानी की शादी भी यहीं हमारे उत्तराखंड में की गई है।
हम्म।
तो जिस चीज़ में ईश्वर का आशीर्वाद है वो चीज़ तो असफल हो ही नहीं सकती है कभी।
अच्छा ये बताइए, कोटद्वार में बहुत ज़्यादा टैलेंट, वैसे तो उत्तराखंड के जितने भी लोग हैं उनमें बहुत ज़्यादा कूट-कूट के टैलेंट भरा है हम बोल सकते हैं। बहुत सारे बड़े-बड़े पर्दे पर लोग आए हैं, फिर क्रिकेट का करियर बोले या पढ़ाई में आगे, हर जगह लोगों ने अपनी पहचान बनाई है। और फिर बात आती है छोटे से शहर कोटद्वार की, उर्वशी रौतेला वहाँ से हैं, मिस ग्रैंड इंडिया अनु, अनुकृति गुसाई वहाँ से बिलोंग करती हैं, तो इनसे, इनको देख के आप कितना इंस्पायर होती हैं जब आपके उत्तराखंड से, कोटद्वार से ये लोग आप देखते हैं आगे बढ़ते हैं?
ऑब्वियसली ये सभी हमारी इंस्पिरेशन है बिकॉज़ ये हमसे पहले इस चीज़ में आगे बढ़े हैं। तो मैं उम्मीद करूँगी कि और भी लड़कियाँ हम सबसे इंस्पायर होके इसमें आगे बढ़ेंगी।
अच्छा, आपको ये लगता है कि बॉलीवुड में अब जो देखा जाता है कि जो मूवीज़ बनती हैं उसमें कॉमेडी में ज़्यादा फोकस होता है, लेकिन जो सोशल मैसेज जैसे कि पहले की मूवियाँ होती थी एक सोशल मैसेज अच्छा सा देती थी, लेकिन अब का जो दौर आ रहा है उसमें सिर्फ कॉमेडी या एक्शन में ही हम लोग ध्यान देते हैं, तो आपको लगता है कि इससे हाँ थोड़ा चेंज करना चाहिए आपके हिसाब से?
आ, नहीं, मैं इस चीज़ से सहमत नहीं हूँ क्योंकि अक्षय कुमार काफ़ी सालों से सिर्फ़ और सिर्फ सोशल मूवी बना रहे हैं और कॉमेडी मूवी और एक्शन मूवी बहुत ज़रूरी है क्योंकि ऑडियंस को हंसाना ज़रूरी है और रोमांच बनाने के लिए एक्शन ज़रूरी है।
हम्म। हम्म।
तो मेरे हिसाब से इस चीज़ को बदलना नहीं चाहिए।
अच्छा तनिष्क, आप अपने दर्शकों को अपना सफलता का मूल मंत्र बताओ। क्या आपका सफलता का मूल मंत्र है? इतने बड़े मुकाम पर आप पहुँची हैं, एक बड़ा जो है लेवल पर आप पहुँची हैं और बहुत बड़ा आपने हासिल किया है, मिस ग्रैंड मिस वर्ल्ड वाइड का खिताब आपने हासिल किया है, तो आप अपने दर्शकों को अपना मूल मंत्र बताइए।
आम, मैं काफ़ी लकी रही हूँ एक्चुअली, तो आप मेरे पे मत जाइए। मुझे
लेकिन आप कोई इंस्पिरेशन, कई लोगों के आप आइडल हैं, कई लोग आपको फॉलो करते हैं, बहुत सारे लोग हैं, तो उनको आप अपनी सफलता का मंत्र बताएंगी?
हाँ। अच्छा, तो एक्चुअली अ, मैंने कभी हार नहीं मानी है इस चीज़ से, क्योंकि मैंने कई बार बोला कि मैं ही हूँ जो इस चीज़ से हटना हट जाती हूँ कभी-कभी।
हम्म।
तो it just because my parents, आप अपने माँ-बाप की ज़रूर सुनिए क्योंकि वो आपसे ज़्यादा आपको समझते हैं और वो आप में देखते हैं कि आप उनका बीज हैं, आप कहाँ तक पहुँचेंगे।
हम्म।
तो मेरा तो यही आपका मूल मंत्र है कि आप सबसे पहले अपने मम्मी पापा से काउंसलिंग कीजिए, उनसे पूछिए कि वो क्या सोचते हैं, आपको क्या करना है, क्योंकि मैं मेरी माँ की वजह से आज हूँ जो भी हूँ।
अच्छा तनिष्क, आप अपने फ्यूचर गोल्स हमारे दर्शकों को बताना चाहेंगी?
हाँ, पता नहीं मैं कहाँ तक पहुँचूँगी, मेरी माँ जाने और भगवान जाने, बट हम काफ़ी कोशिश हो रही है मेरे लिए और मुझे दो तीन जगहों से काम भी है। शायद आप मुझे जल्द ही वेब सीरीज़ में देख सकते हैं अगले ही महीने।
अच्छा, जो मॉडलिंग की अगर हम बात करें तो कई लड़कियां हैं, माँ-बाप लड़कियां तो जाना चाहती हैं लेकिन माता-पिता नहीं भेजना चाहते, उनका कहना है तुम पढ़ाई में आगे बढ़ो। उन माँ-बाप को आप क्या कहना चाहेंगी, क्योंकि आप एक खुद एक बहुत बड़ी मॉडल हैं, उन लड़कियों के सपोर्ट में आप क्या कहना चाहेंगी?
आम, मेरे हिसाब से आ, किसी भी चीज़ को रोक के उसकी दिशा मरोड़ना हम किस हमारे किसी के भी हाथ में नहीं है। तो अगर बच्चे चाहते हैं इस चीज़ को आगे बढ़ना, तो जैसा कि मैंने अभी बोला, मेरी सफलता की ज़िम्मेदार सिर्फ़ और सिर्फ मेरी माँ है। तो अगर आप लोग उनको रोकेंगे तो दूसरा, मेरे हिसाब से बच्चे और पेरेंट्स को साथ में बैठकर बात करने की ज़रूरत है, क्योंकि हो सकता है कि आपके पेरेंट्स आपसे ज़्यादा जानते हों, तो ज़िद करना भी ठीक नहीं है बच्चों। <laughs> मैंने भी ज़िद की, लेकिन मुझे मेरी शायद डेस्टिनी में यहाँ जाना था। तो मेरे हिसाब से ये सवाल मुझसे नहीं, मम्मी और बच्चे को साथ में बैठ के बात करनी चाहिए।
तो तनिष्क, बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बातचीत करने के लिए, अपना समय देने के लिए।
Thank you, thank you very much.
तो इस वक्त हमारे बीच मौजूद थी Tanishq Sharma, जो कि एक बहुत बड़ी मॉडल है और इन्होंने आज जो है हमें बता दिया और हमारे दर्शकों को जो है ये मैसेज दिया है कि करो कुछ ऐसा कि सब बनना चाहें आपके ही जैसा। तो आज के लिए फिलहाल इतना ही। अगली बारी किसी नई शख्सियत से मुलाकात होगी, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। नमस्कार।